दोस्तों AMU में यानी Aligarh muslim university में एक Special Course का फॉर्म आया है। तो दोस्तों इस कौन सा कोर्स है इसके बारे में बताऊंगा, कब तक लास्ट डेट है और इस कोर्स करने के क्या फ़ायदे हैं। इसके साथ साथ AMU में सेल्फ फाइनेंस का फॉर्म यानी क्लास 11 के लिए अभी भी अपडेट अभी नहीं आया ऑफिशियल वेबसाइट से, तो जैसे भी आएगा मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा, इत्तला करूंगा, सूचना दूंगा। तो अभी Aligarh muslim university में एडमिशन क्लोज नहीं हुआ है, अभी एडमिशन का सिलसिला जारी ही रहेगा। इसके साथ साथ बिना टेस्ट के जो क्लास 11 में एडमिशन होता है उसके बारे में भी आपको बताऊंगा। तो Aligarh muslim university के कंप्लीट जानकारी आपको TBIT से मिलती है और आप लोग बहुत प्यार देते हैं इस चैनल को। उस प्यार देने के लिए मैं आपको शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि आप लोगों को जो भी हमारे वीडियो देखते हैं उन सभी को मेरे दिल से शुक्रिया है, धन्यवाद है। और आगे उम्मीद करते हैं कि हम आप दोनों मिलके कोलेबरेट करके जीवन को आगे बढ़ाएंगे और AMU की सच्ची सूचना देने में आप लोग हमारी मदद करेंगे। और AMU के कंटेंट्स बहुत ही कम था पहले जब मैं शुरू किया था चैनल, तो धीरे-धीरे मैंने बहुत सारे कंटेंट्स को डिस्क्लोज़ कर दिया हूँ, बता दिया हूँ और गांव से गांव तक ये चीज़ें बता दिया हूँ कि AMU के कब फॉर्म आता है, कैसे आता है, क्योंकि इसकी जानकारी सिर्फ कुछ चुनिंदा लोगों को ही मिल पाती थी जो कि AMU से जुड़े रहते थे या उनके परिवार में कोई पढ़ता था। आज हर गरीब परिवार से गरीब परिवार, हर रिमोट से रिमोट एरिया में मेरे वीडियो देखी जाती है। उन सभी के लिए आपको शुक्रिया। और AMU का आगे काउंसलिंग हो रहा है, उसके लिए मेरे तरफ से बेस्ट विशेज़ है। बहुत बहुत मुबारकबाद जिन जिनका सिलेक्शन हुआ, जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है आगे और भी बहुत सारे कोर्सेज आएंगे, बिना टेस्ट का क्लास 11 भी आएगा, उसके भी मैं जानकारी दूंगा। तो चैनल पर नए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों यारों के और फैमिली मेम्बर्स को ज़रूर इसको शेयर कीजिएगा। अभी यहाँ देखेंगे काउंसलिंग कम एडमिशन का शेड्यूल बहुत सारे कोर्सेज के आ चुका है, कुछ नोटिसेज एंड अपडेट्स में देख सकते हैं। यहाँ एक कोर्स आया है, last date of submission of online application form admission to PDCC has been extended. तो ये कौन सा PDCC है क्या, चलिए इसको जानते हैं। इस पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद ये नोटिस आएगा और सबसे पहले PDCC जानते हैं। PD मतलब पोस्ट डॉक्टरेट, CC मतलब certificate course, post doctorate certificate course. अब ये डॉक्टरेट क्या है, तो जो डॉक्टर कर लेते हैं उनके बाद ये सर्टिफिकेट कोर्स होता है। तो जो डॉक्टर हैं ऑलरेडी उनके बाद ये होता है। तो ये कौन-कौन से स्पेशलाइजेशन में होता है, तो मेडिसिन्स में होता है, जैसे कि MD होते हैं जो दवाई लिखने में एक्सपर्ट होते हैं, तो मेडिसिन में होता है। उसके बाद न्यूरो एनेस्थीसिया में होती है, न्यूरो मतलब जो कि दिमाग से कनेक्टेड है, एनेस्थीसिया मतलब जिसको बेहोश किया जाता है। उसके बाद पेन मैनेजमेंट, पेन बहुत टाइप्स के होते हैं, सर का दर्द होता है, नहीं नहीं सर में पेन होता है, पेट में पेन होता है, हाथ में पेन होता है, पूरे बॉडी में पेन होता है, तो पेन मैनेजमेंट का कोर्स है। तो न्यूरो एनेस्थीसिया, पेन मैनेजमेंट और मेडिसिन। देश में हर जगह मेडिकल हॉस्पिटल में जाएंगे भीड़ इकट्ठा हो रहती है, डॉक्टर कम है अपने देश में और पब्लिक ज़्यादा है, और ख़ासकर यूपी, बिहार, बंगाल, और जो भी गंगा नदी के किनारे जितने भी स्टेट्स हैं, सारे स्टेट में जनसंख्या ज़्यादा है, क्योंकि पुराने ज़माने में गंगा के तट पे ही लोग रहते थे पानी की वजह से। और इसी राज्य में सबसे ज़्यादा एमपी एमएलए भी है और इन्हीं राज्यों में सबसे ज़्यादा गरीबी भी है और सबसे पिछड़ापन भी है। उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, बंगाल, बांग्लादेश, ये सब एक ही टाइप के देश है और एक ही टाइप के यहाँ पे संस्कृति है लगभग। तो यहाँ पे मेडिकल की बहुत ज़्यादा कमी है, तो कोर्स मेडिकल का जितना कर सके देश की युवा उतना अच्छा है। और ये मेडिकल कोर्स ही है। और मैंने आपको बताया था कि Aligarh muslim university का मेडिकल कोर्स बहुत ही बेस्ट है। आपने देखा हाथरस में स्टैम्पीडे हुआ था, भगदड़ मची थी, वहाँ पे देखिए Aligarh muslim university हॉस्पिटल ने कितना लोगों को सेवा किया, अच्छे से सेवा किया। जो लोग भी आए, डेड बॉडी वाले आए या बीमार वा, वालों को लेके आए, सबको वो सुविधा दिया उन्होंने, रहने खाने सब चीज़ का मुहैया कराया Aligarh muslim university के हॉस्पिटल्स ने। और जो भी ये समर वेकेशन चल रहा था, यानी गर्मी की छुट्टी चल रहा था, तो ज़्यादातर बच्चे घर पे थे, लेकिन जो बचे हुए थे हॉस्टल में वो लोग खुल के आके सब लोगों को सहायता की। सारे बच्चे हॉस्टल से निकल के आके हॉस्पिटल में आ गए थे लोगों को सुविधा देने के लिए। तो कितनी अच्छी बात है कि वहाँ हॉस्पिटल के लोग सुविधा देते हैं, अगर हॉस्पिटल के लोग कम पड़ते हैं तो स्टूडेंट आगे आके लोगों को हेल्प करते हैं, तो कितनी अच्छी बात है। तो Aligarh muslim university सिर्फ कोर्स नहीं करवाता है, देश की सेवा कराता है हॉस्पिटल के रूप में। उसी हॉस्पिटल में यह कोर्स निकला है जिसका लास्ट डेट है 27 अगस्त 2024। तो ये जुलाई चल रहा है, पूरा जुलाई है, पूरा अगस्त है, आप समझ लीजिए दो महीने के आसपास है। तो ये जो भी डॉक्टर हैं उन लोगों को ये शेयर कीजिएगा, या जो बच्चे डॉक्टर बनने वाले उनको पता चले कि, कि यहाँ पे पोस्ट डॉक्टोरल सर्टिफिकेट कोर्स भी होता है। अगर वो मास्टर डिग्री नहीं मिलता है, जैसे एम डी एम एस नहीं मिलता है, तो कम से कम ये सर्टिफिकेट कोर्स करके जीवन को आगे बढ़ा सकते हैं और देश के युवाओं को, देश की जनता को बेहतर सुविधा दे सकते हैं। इसी तरह TBIT भी सुविधा देने की कोशिश करता है कि हर कोने-कोने में AMU की अच्छी जो education है सारे युवाओं को मिले, कोई भी वंचित न रहे, कोई भी मरहूम, महरूम नहीं रहे और कोई भी डिप्राइव न रहे अच्छी education के। तो मिलते हैं ऐसी यूजफुल वीडियो के साथ, तब तक you take good care of yourself. जय हिंद, जय AMU।